नमस्कार दोस्तों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। Ghatnachakra TGT PGT NET history का यह सैंतालीसवां भाग है। अगर इसके पहले का वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइएगा, Ghatnachakra TGT PGT NET history के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है। यह सैंतालीसवां भाग है। पचपन सौ वन लाइनर क्वेश्चन का रामबाण PDF तैयार है TGT PGT History के लिए। डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड कर सकते हैं। 6000 क्वेश्चन का रामबाण PDF आपका ज्योग्राफी के लिए TGT PGT PGT का तैयार है, डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आपको किसी प्रकार की सुविधा होती है तो हमारे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं, डाउनलोड करने में सुविधा होती है तो। और आप लोग की जानकारी के लिए बता दें, TGT PGT किसी भी सब्जेक्ट का किसी भी मीडियम में किसी भी तैयारी के लिए अगर आपको हैंड रिटन नोट चाहिए तो पूरा का पूरा हैंड रिटन नोट्स आपको मिल जाएगा और हैंड रिटन नोट्स का PDF मिल जाएगा। जिनको भी चाहिए आप संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में है। आइए सीधे प्रश्नों पे आते हैं। और जो भी मटेरियल है दोस्तों चार्जेबल है, तो जो लोग सीरियस होंगे बस वही लोग संपर्क करेंगे। आइए प्रारंभ करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ ऐतिहासिक महत्व का नहीं है? कौन सा ग्रंथ है ऐतिहासिक महत्व का नहीं है, ये कह रहा है। तो बाणभट्ट का जो कादम्बरी है ये आपका साहित्यिक रचना है, ऐतिहासिक नहीं है। विकल्प सी। पीजीटी परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है ये। कादम्बरी बाणभट्ट की कृति है, इसमें अपवाद स्वरूप कुछ ऐतिहासिक जानकारी मिलती है, अतः इसका ऐतिहासिक महत्व नगण्य ही है। कालिदास का मालविका अग्निमित्रम पांच अंकों का नाटक है, जिसमें मालविका और अग्निमित्र की प्रणय कथा है प्रणय कथा है। मुद्रा राक्षस से चंद्रगुप्त मौर्य के विषय में जानकारी मिलती है। कल्हण की राजतरंगिणी कल्हण की राजतरंगिणी से आदिकाल से लेकर ग्यारह सौ इक्यावन ईस्वी तक के कश्मीर के शासन की जानकारी मिलती है। प्रश्न बयासी देखिएगा, सती प्रथा का प्रथम अभिलेखी साक्ष्य क्या है? तो एरण, एरण से सती प्रथा का अभिलेखी साक्ष्य मिलता है। पीजीटी परीक्षा 2013 में पूछा गया प्रश्न है। सती प्रथा का प्रथम अभिलेखी साक्ष्य एरण से प्राप्त होता है। यह अभिलेख 510 ईस्वी का है, जिसमें गोपराज नामक सेनापति की स्त्री के सती होने का प्रमाण मिलता है। प्रश्न तिरासी देखिएगा, सती प्रथा का उल्लेख करने वाले प्रथम अभिलेख कहाँ मिले हैं? तो एरण में मिले हैं। पीजीटी परीक्षा 2011 प्रश्न पूछा गया है। प्रश्न चौरासी देखिएगा, कायस्थ शब्द का उल्लेख सर्वप्रथम किस स्मृति में मिलता है? तो याज्ञवल्क्य स्मृति में मिलता है कायस्थ शब्द का उल्लेख। पीजीटी परीक्षा 2004 में पूछा गया प्रश्न है ये। कायस्थ शब्द का उल्लेख सर्वप्रथम याज्ञवल्क्य स्मृति में मिलता है, जबकि गुप्तोत्तर काल की ओष्णम स्मृति में भी एक जाति का उल्लेख, एक जाति के रूप में इसका उल्लेख मिलता है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देखिएगा, ऋग्वेद के पुरुष सूक्त में चारों वर्णों ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र को विराट पुरुष के चार विभिन्न अंगों से उत्पन्न होता बताया गया है। तैत्तिरीय संहिता में वैश्य वर्ण का मुख्य उद्यम कृषि और पशुपालन बताया गया है। सर्वप्रथम पराशर स्मृति में कृषि को ब्राह्मण वर्ण की वृत्ति निरूपित किया गया। वृत्ति मतलब आजीविका निर्मित निरूपित किया गया है। सर्वप्रथम जाबुल जाबालो उपनिषद में चारों आश्रमों का वर्णन है। देखिए, छांदोग्य उपनिषद में केवल तीन आश्रमों का वर्णन है और जाबालो उपनिषद में चारों आश्रमों का वर्णन है। यह चीज ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न पे आइएगा।
प्रश्न पचासी देखिए, एक जाति के रूप में कायस्थों का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है तो कहाँ मिलता है? ओशनम स्मृति में। प्रश्न छियासी, निम्नलिखित में से किस शाही अफसर के अफसर के जिम्मे यात्रियों के जान माल की सुरक्षा का कार्यभार था? तो राजभाट। राजभाट के जिम्मे, शाही अफसर के जिम्मे यात्रियों के जान माल का जिम्मा था। एनबीएस पीजीटी परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। राजभाट शाही अधिकारियों का प्रमुख कार्य मार्ग में यात्रियों को संपूर्ण सुरक्षा प्रदान कर उन्हें गंतव्य तक पहुंचने में सहायता करना था। इनके द्वारा यात्रियों को सुरक्षा प्रदान कर शासक के प्रति विश्वास बढ़ाना था। प्रश्न सत्तासी देखिएगा, किस युग को भारतीय इतिहास का क्लासिकल युग कहते हैं? तो गुप्त युग को कहते हैं क्लासिकल युग, विकल्प सी। यह पीजीटी परीक्षा 2010 9 6 सब में पूछा गया प्रश्न है ये। प्रश्न इसकी व्याख्या देख लीजिए। गुप्त शासकों के गुप्त शासकों के शासनकाल में सभ्यता और संस्कृति के प्रत्येक क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रगति हुई। हिंदू संस्कृति अपने उत्कर्ष की पराकाष्ठा पर पहुंच गई थी। गुप्त काल की चौमुखी प्रगति को ध्यान में रखकर ही इतिहासकारों ने इस काल को स्वर्णयुग कहा है। इसी काल को क्लासिकल युग अथवा भारत का पेरिकली पेरिकली युग भी कहते हैं इसे। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य भी देखिएगा, समुद्रगुप्त का आदर्श संपूर्ण पृथ्वी को बांधना था। समुद्रगुप्त का आदर्श संपूर्ण पृथ्वी को बांधना था, मतलब धरणी बंध था। इसकी धरणी बंध मतलब संपूर्ण पृथ्वी को बांधना। जबकि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का आदर्श जो था कृतनस्य पृथ्वीजय, मतलब समस्त पृथ्वी को जीतना। इस युग को कला, इस युग की कला में आद्योपांत आध्यात्मिकता, शालीनता और भारतीयता दिखाई देती है। कालिदास को भारत का शेक्सपियर भी कहते हैं। प्रश्न अट्ठासी देखिएगा, गुप्त काल को क्लासिकल युग क्यों कहते हैं? तो कला और साहित्य में प्रगति के कारण गुप्त काल को क्लासिकल युग कहते हैं। तो विकल्प बी जो है वह आपका सही है। पीजीटी परीक्षा दो सन 2000 में पूछा गया प्रश्न है ये। प्रश्न नवासी देखिएगा, गुप्त काल में अजंता की कौन सी गुफाएं निर्मित की गई थी? तो गुफा संख्या 16 और 17। पीजीटी परीक्षा सन 2000 में पूछा गया प्रश्न है ये। अजंता की गुफा संख्या 16 और 17 का संबंध गुप्त काल से है। नवीं दसवीं गुफाओं के चित्र प्रथम सदी ईसा पूर्व के हैं। पहली दूसरी गुफाओं के चित्र जो हैं सातवीं सदी सतवीं सातवीं शताब्दी ईसा ईस्वी के हैं। और दसवीं गुफा के जो स्तंभों पर अंकित चित्र है वह सोलहवीं सत्रहवीं गुफाओं के चित्र जो है गुप्तकालीन है। तो गुफा संख्या सोलह और सत्रह जो है गुप्तकालीन है। अजंता के अजंता के जो गुफा चित्र हैं वो बौद्धकालीन है, बौद्ध धर्म से संबंधित है, बौद्ध धर्म से संबंधित है, बौद्धकालीन नहीं है। अजंता की गुफा संख्या सोलह में मरणासन राजकुमारी का चित्र सर्वाधिक सुंदर और आकर्षक है। सत्रहवीं गुफा के चित्र जो हैं विविध प्रकार के हैं, इस, इसे चित्रशाला भी कहते हैं। इसमें जातक कथाएं हैं सत्रहवीं गुफा में। प्रश्न संख्या पंद्रह नब्बे देखिएगा, अजंता के प्राचीनतम चित्र का काल है, प्राचीनतम चित्र का काल क्या है? पहली शताब्दी ईसा पूर्व।
पहली शताब्दी ईसा पूर्व का काल है। टीजीटी परीक्षा सन 2001 में पूछा गया प्रश्न है। अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित हैं। प्रारंभ में अजंता के उनतीस गुफाओं के चित्र बने हैं, परंतु वर्तमान में केवल छह गुफा ही शेष हैं। नवीं दसवीं गुफाओं के चित्र प्रथम प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। पहली और दसवीं गुफा के चित्र जो हैं सातवीं शताब्दी ईस्वी के हैं। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य भी देखिएगा, सोलहवीं सत्रहवीं गुफाओं के भित्ति चित्र जो हैं वह गुप्तकालीन हैं। अजंता के देखिए, अजंता के गुफा चित्र बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। अजंता की गुफा संख्या सोलहवीं गुफा के चित्र जो है मड़ासन राजकुमारी से संबंधित हैं और जातक कथाओं से संबंधित सब जातक कथाएं सबसे अधिक सत्रहवीं सदी के गुफाओं में चित्रित हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या इक्यानवे देखिए, निम्नलिखित में से अजंता के किस गुफा में मड़ासन राजकुमारी का दृश्य अंकित है? तो गुफा संख्या सोलह में। और जातक कथा किसमें अंकित है? गुफा संख्या सत्रह में। गुफा संख्या सत्रह को ही चित्रशाला बोलते हैं। प्रश्न बानवे देखिएगा, किस काल के मंदिर की वास्तुकला में सर्वप्रथम गंगा और यमुना की आकृतियां मिलती हैं? तो किस मंदिर की वास्तुकला में गंगा यमुना की आकृतियां मिली हैं? तो गुप्त काल में। गुप्त काल में गंगा और यमुना की आकृतियां मिलती थी मंदिर के प्रवेश द्वार के पास। अभी भी कूर्म वाहिनी मकर वाहिनी कुछ मंदिर होते हैं जहाँ पर गंगा और यमुना की मूर्तियाँ मिल जाती हैं। दक्षिण भारत के, के, के मंदिरों की विशेषता यह होती है कि वहाँ पर जो भगवान के जो दो द्वारपाल होते हैं उनका रहता है फोटो, उनकी उनकी जो तस्वीर होती है या फिर उनकी पेंटिंग होती है। इसकी व्याख्या देख लीजिएगा। गुप्तकालीन वास्तुकला के सर्वोत्तम उदाहरण मंदिर हैं। वस्तुतः मंदिर के अवशेष हमें इसी काल से मिलने लगते हैं। गर्भगृह के प्रवेश द्वार पर बने चौखट पर मकर वाहिनी और कूर्म वाहिनी यमुना की आकृतियां उत्कीर्ण हैं, मिलती हैं, जो गुप्त काल की अपनी विशेषता है। द्वार के अलंकरण के संबंध में बारामिहिर का मत है कि द्वार शाखा के चौथाई भाग में प्रतिहारी, द्वार शाखा जो भी है इसके चौथाई भाग में प्रतिहारी तथा शेष में मंगल, विहग, श्रीवृक्ष, स्वास्तिक, घट, मिथुन, पत्रवल्ली आदि का अंकन होना चाहिए। कालिदास ने भी शंख और पद्म के अंकन का उल्लेख किया है। गुप्त काल के अधिकांश मंदिर पाषाण निर्मित हैं, केवल भीतर गांव एवं श्रीपुर का जो मंदिर है वह ईंटों से बना मंदिर है। प्रश्न तिरानवे देखिएगा, धमेख स्तूप है। धमेख स्तूप जो है आपका सारनाथ में है, विकल्प सी। पीजीटी परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। स्तूप का शाब्दिक अर्थ होता है ढेर या थूहा। इसका प्रारंभिक रूप अर्धगोलाकार है। धमेख स्तूप सारनाथ में स्थित है। इसका अंतिम निर्माण गुप्त सम्राटों के काल में ही माना जाता है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य भी देखिएगा, राजगृह स्थित राजगृह स्थित जरासंघ की बैठक का निर्माण गुप्त सम्राटों के काल में माना जाता है। उदयगिरी पहाड़ी से चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के विदेश सचिव उदयगिरी उदयगिरी पहाड़ी से चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के विदेश सचिव वीरसेन के प्राप्त लेख से पता चलता है कि उसने यहाँ उसने यहाँ एक शैव गुफा का निर्माण भी करवाया था।
प्रश्न चौरानवे देखिएगा, अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कौन है? तो वो है कालिदास, विकल्प सी। टीजीटी परीक्षा सन 2010 में पूछा गया प्रश्न है। अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कालिदास हैं। यह गुप्तकालीन सर्वोत्कृष्ट रचना है। इसमें दुष्यंत और शकुंतला के मिलन का वर्णन है। विशाखदत्त ने मुद्रा राक्षस की रचना की है। इसमें चाणक्य की योजनाओं का वर्णन है। बाणभट्ट हर्ष का दरबारी कवि है। इसमें हर्षचरित और कादम्बरी नामक पुस्तक की का लेखक भी है। बाणभट्ट ने दो पुस्तकें लिखी थी। भास ने स्वप्नवासवदत्ता, चारुदत्ता और अरभृंग की रचना की है। तीन पुस्तकें जो लिखी यहाँ लिखा है, भास, भास ने लिखा है। प्रश्न पचानवे देखिएगा, इस सीरीज का सबसे आखिरी प्रश्न, मालविकाग्निमित्रम के रचयिता कौन है? तो ये आपके कालिदास हैं। पीजीटी परीक्षा 2016 में पूछा, दो छः में पूछा गया प्रश्न है। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक टेलीग्राम का, टेलीग्राम को बिल्कुल ज्वाइन करेगा। और इसके पहले का वीडियो नहीं देखे हैं प्लेलिस्ट में जाइएगा, Ghatnachakra TGT PGT NET history नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है। ऑल इंडिया टीजीटी पीजीटी के लिए सभी इंपॉर्टेंट वीडियो हैं दोस्तों, आप लोग बिल्कुल फॉलो करिए पूरी घटना चक्र को। धन्यवाद आप लोग को।